क्रैक एग्जाम 2020 में आपका स्वागत है। आज के 50 प्रश्नों का या महा मेगा टेस्ट में आपने जो भाग लिया, आपने जो पार्टिसिपेट किया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों 50 प्रश्नों के इस टेस्ट में आज जिन्होंने अच्छा मार्क्स किया उनको बहुत ज़्यादा बधाई, और जिन्होंने कम मार्क्स किया उन्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे जो आपका एग्ज़ाम आने वाला है उससे पहले हम कम से कम सैकड़ों सैकड़ों test series चलाएंगे, ठीक है। और इस टेस्ट में आप अपने आप को जो है और बेहतर निखार सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अभी जो है हम मैथ और reasoning के प्रश्नों को हल करेंगे। मैथ और reasoning के प्रश्नों का सॉल्यूशन आप देखिए दोस्तों, पूरा वीडियो देखा कीजिए, पूरा देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि हाँ कैसा कैसा प्रश्न का सेट किया गया था और किस तरह से आपको आसानी से, आसान तरीके से आपको हल मिलने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए लेकर के चलते हैं आपको पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न क्या कहता है देखिए जरा, कहता है निम्नलिखित में, में से वह कौन सी संख्या है जिसमें उसके वर्ग को जोड़ने पर 240 प्राप्त होता है। दोस्तों कौन सी संख्या है जिसमें उसके वर्ग को जोड़ने पर चाल दो सौ चालीस प्राप्त होता है। अब आप चौदह लेंगे तो चौदह तो चौदह हुआ और चौदह का वर्ग कितना होता है दोस्तों, तो आप जानते हैं वन नाइन सिक्स होता है। इसको जोड़ के देखिए तो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपका मात्र और मात्र दो सौ दस होगा, ठीक है। तो ये नहीं हुआ। अब सोलह लीजिए, सोलह का स्क्वायर कितना हो जाता है दो सौ छप्पन, अब प्लस सोलह जोड़िए तो ये तो ऑलरेडी बढ़ गया, सत्रह का वर्ग ही बढ़ जाएगा, यानी पंद्रह आपका आंसर होगा। पंद्रह का पंद्रह और प्लस पंद्रह का स्क्वायर अगर कीजिएगा तो पंद्रह का स्क्वायर हो जाता है दो सौ पच्चीस और प्लस पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पर जोड़िएगा तो दो सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कहता है देखिए दोस्तों, आज जो है हमने पहले मैथमेटिक्स को सेट किया है, पंद्रह प्रश्न मैथमेटिक्स का है, दस प्रश्न जो है reasoning का है और पच्चीस प्रश्न आज के एग्जाम में GK और जीएस से है। बेहद महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चनों का संग्रह था। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, और सारे प्रश्नों का एक शॉर्टकट विधि से आप हल दस से पंद्रह सेकंड में कैसे निकालेंगे वो सब तरीका हम बताने वाले हैं। देखिए जरा, कहता है एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल एक सौ पचास सेंटी वर्ग मीटर है और उसका परिमाप जो है पचास मीटर है, तो लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। दोस्तों एक बात बताइए, जो आयत का क्षेत्रफल होता है वो एल गुने बी होता है, एल गुने बी बराबर आपको 150 मालूम है, और दूसरा जो है आपको जो ये परिमाप होता है वो two into L plus B होता है। Two into L plus B बराबर कितना पचास हो गया, यानी एल प्लस बी का वैल्यू जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, दो से भाग लग जाएगा दोस्तों। चलिए अब इसको आप ऐसे देख सकते हैं कि आप ऑप्शन से मारिए, एल प्लस बी का योग यानी लंबाई और चौड़ाई का योग पच्चीस होना चाहिए और गुना करने पर एक सौ पचास आना चाहिए। कौन से ऑप्शन में है देखिए जरा। चलिए हम नीचे से चलते हैं, पंद्रह और आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, यहाँ हमें पच्चीस पुराना है, एकदम बिल्कुल ये नहीं होगा। ये पंद्रह बारह को जोड़िए देखिए सत्ताईस हो जाएगा, ये भी नहीं होगा। तीस पचास जोड़िए अस्सी हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, यानी यही ऑप्शन आपका दिख रहा है। पंद्रह दस पच्चीस भी होगा, पंद्रह दस के डेढ़ सौ भी होता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इस तरह से आप आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दो शंकुओं की ऊंचाई शंकु जो होता है वो शंकुओं की ऊंचाई का अनुपात दिया दो शंकु, ठीक है दोस्तों, इस तरह से शंकु का फिगर बनता है, ठीक है ना, इस तरह से। अब मान लीजिए ये दो शंकु हैं आपके पास, ठीक है, अब इसमें जो है एक की ऊंचाई अलग है, दूसरे की ऊंचाई अलग है। एक का जो ऊंचाई है वह ए एक दिया हुआ तो एक का तीन दिया हुआ, ये तिर्यक ऊंचाई है, आप ऊंचाई ध्यान रखिए बस। आधार के व्यास जो है तीन अनुपात पाँच दिया, इसका तीन है तो इसका पाँच है। देखिए त्रिज्या होगा दोनों में तो आधा आधा हो जाएगा, ऐसे रहने जी कोई दिक्कत नहीं है। तो आयतन की बात करना है, आयतन में देखिए एक बट्टा तीन पाई कॉमन ही होता है दोनों में, ठीक है। अब आर स्क्वायर एच की बात कीजिए, इसका में आर की जगह हो जाएगा तीन है तो तीन बट्टा दो का गुने दो बार कर दिए, तीन बट्टा दो आर स्क्वायर और एच तो आपका एक ही है। और फिर नीचे भी क्या आ जाएगा, ये पाँच है तो पाँच बट्टा दो गुने पाँच बट्टा दो और गुने क्या हो जाएगा इसका तीन हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हल कर लीजिए, यही होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, एक बटा तीन पाई तो दोनों में कॉमन है तो ये कट ही जाएगा, R square H R square H आ जाएगा। अब इसको हल कर लीजिए, नीचे दो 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 खत्म ही हो गया, यानी बचा तीन गुने तीन गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच, यानी एक तीन से तीन भी खत्म हो गया, तीन बट्टा पाँच पच्चीस बचेगा दोस्तों, यानी तीन अनुपात पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, देखिए लंब वृत्तीय शंकु के आधार की परिधि। अब यही शंकु पर ही आधारित जो है प्रश्न है यह। तो आधार की परिधि, आधार कोई भी होता है दोस्त वो वृत्ताकार होता है, ठीक है, बेलन का हो चाहे शंकु का हो जो भी हो, ठीक है। तो इसका आधार जब वृत्ताकार हो गया तो इसकी परिधि कितनी है, चौवालीस। तो वृत्त की परिधि तो आप जानते हैं क्या होता है, टू पाई आर बराबर चौवालीस हो गया। इसको हल करिए, टू पाई आर चौवालीस जब हो जाता है तो टू तो टू हुआ, पाई का मान बाईस बट्टा सात हो गया और आर हो गया गुने आर बराबर हो जाएगा चौवालीस, ठीक है दोस्तों। अब यह बाईस दूनी चौवालीस, ये चौवालीस खत्म, आर बराबर हो जाएगा सात। आगे बढ़िए, देखिए इसकी तिर्यक ऊंचाई पच्चीस दिया हुआ है, मतलब ये तिर्यक ऊंचाई एल हो जाता है, ये ऐसे ऊंचाई एच आता है, ऐसे जो हो जाता है आर होता है, ये आर सात दिया हुआ है, ये ऊंचाई ज्ञात करना है एच। दोस्तों एच बराबर फॉर्मूला हो जाता है, ये समकोण त्रिभुज एक तरह से बन जाता है, तो एच बराबर हो जाता है एल स्क्वायर अब माइनस जो है सो आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो एल की जगह आप पच्चीस रखेंगे, पच्चीस के स्क्वायर माइनस हो जाएगा सात के स्क्वायर, तो पच्चीस के स्क्वायर कितना होता है छः सौ पच्चीस, और सात के स्क्वायर कितना होता है उनचास, इसको घटा दीजिएगा तो पाँच सौ छिहत्तर, और पाँच सौ छिहत्तर का जब वर्गमूल सारे रूट में रहेंगे, इसका जब वर्गमूल निकालिएगा तो चौबीस आ जाएगा दोस्तों, कितना आ जाएगा चौबीस सेंटीमीटर आ जाएगा। कोई दिक्कत? चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, फटाफट देखते जाइए। अगला देखिए, एक गोदाम पंद्रह मीटर लंबा तथा बारह मीटर चौड़ा है। एक गोदाम है, गोदाम है घनाभाकार हो सकता है, लेकिन देखिए क्या कहता है, उसमें उसके फर्श और भीतरी छत का क्षेत्रफल चारों भीतरी छत का क्षेत्रफल चारों दीवारों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। अब देखिए जो है इसकी फर्श और भीतरी छत की बात करेंगे दोस्तों, तो फर्श में भी एल गुने बी हो जाता है और छत में भी एल गुने बी हो जाता है, तो इसको टू गुने टू गुने एल गुने बी ले लीजिए, और बराबर जो है चारों दीवारों का क्षेत्रफल, तो चारों दीवारों के क्षेत्रफल के लिए हो जाता है दोस्तों two into L plus B गुने एच हो जाता है। बस ये फॉर्मूला लग जाएगा। अब इसी पर बैठा दीजिए, टू इंटू ये हो जाएगा पंद्रह गुने हो जाएगा ये बारह, ठीक है, बराबर हो जाएगा कितना, ये two into two into L plus B, पंद्रह बारह हो जाएगा सत्ताईस, ऐसे रख दीजिए सत्ताईस गुने एच। अब एच का मान निकाल लीजिए पहले, अब ये ऐसे काटिए, दो से दो खत्म हो गया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब ये हो गया, अब काटिए इसको, कैसे काटिएगा, तीन से काटिए, तीन नंबर सत्ताईस, इसको काट दीजिए तीन चौके बारह, अब फिर तीन से काटिए इसको, तीन तीन नौ और तीन पाँच पंद्रह, यानी हो गया इधर पाँच चौक बीस बट्टा तीन एच आ गया। एच कितना आया, बीस बट्टा तीन। चलिए अब आयतन जब निकलता है तो वो एल, आयतन जो निकलेगा वो कैसे निकलेगा, एल बी एच। एच आपका कितना आ गया, बीस बटे तीन। अब यहाँ से निकाल दीजिए, एल हो गया आपका पंद्रह गुने बारह और गुने बीस बटे तीन, तीन चौक बारह, इसको गुना कर दीजिए, पंद्रह चौके साठ, छः दूनी बारह सौ आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आपका आंसर क्या हो जाएगा, बारह सौ। पहले आप एच का मान निकाल करके तब एल बी एच करेंगे तो बन जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्या कहता है हमारा, एक वृत्त की परिधि और व्यास के बीच का अंतर 150 मीटर। देखिए परिधि टू पाई आर, व्यास, व्यास को डी से डिनोट करते हैं, परंतु डी बराबर क्या होता है, टू आर ही होता है, टू आर होता है, यानी व्यास जो होता है त्रिज्या का दुगुना होता है दोस्तों। तो इसमें से घटा दीजिए टू आर बराबर एक सौ पचास। अब टू आर कॉमन जब लीजिएगा तो पाई माइनस वन बराबर हो जाएगा एक सौ पचास, पाई का मान बाईस बटा सात रख दीजिए, ठीक है, बढ़ावे आगे इसको। चलिए अब क्या करेंगे, इसको पाई का मान कितना हो जाएगा, ये टू और आर कॉमन हुआ हो गया है, ठीक है ना। अब यहाँ से आ जाएगा कि बाईस बट्टा सात माइनस एक बराबर एक सौ पचास, इसको बाईस में सात जाएगा पंद्रह हो जाएगा, नहीं टू आर गुने पंद्रह बट्टा सात बराबर एक सौ पचास, ये सात गुना में आ जाएगा, ये पंद्रह से भाग हो जाएगा, पंद्रह दस डेढ़ सौ, और ये सात से गुना ये यानी दस गुने सात सत्तर, और दो से भाग हो जाएगा फिर सत्तर में, तो कुल मिला के पैंतीस आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से इसको आप आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, चालीस किमी प्रति घंटे की चाल से चल रही तीन सौ मीटर लंबी, ये देखिए किलोमीटर प्रति घंटा में है, ये तीन सौ मीटर है लंबी रेलगाड़ी, ठीक है, अपने अपने ही दिशा में। अब एक बात देखिए गौर कीजिए, ये ये चीज़ बहुत मायने रखता है। क्या मायने रखता है कि वह जिस दिशा में गाड़ी चल रही है उसी दिशा में कोई आदमी भी चल रहा है, ठीक है, वह चाल से चल रहा है, चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहा है। जब समान दिशा रहे ना दोस्तों, एक बात एकदम देखिए नोटिस कर लीजिए एकदम, जब समान दिशा रहे तो चाल में जो है सो अंतर कर देना है। क्यों अंतर करना है? क्योंकि समान दिशा में समय ज़्यादा लगेगा, ठीक है, तो चाल में अंतर करिएगा तो चालीस में से चार जाएगा तो छत्तीस, और ये किलोमीटर प्रति घंटा है। आप जानते हैं किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए मीटर प्रति सेकंड में पाँच बट्टा अठारह से गुना किया जाता है, अठारह से भाग दीजिए, अठारह में छत्तीस यानी दो पाँच दस मीटर प्रति सेकंड यह इसकी चाल हुआ, ठीक है। अब तीन सौ मीटर जाना है तो तीन सौ यानी दूरी यानी क्या समय निकालना है, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी अब बट्टा हो जाता है चाल, तो दूरी हो गया तीन सौ, अब बट्टा हो गया दस, तीन सौ बट्टे दस यानी कितना हो जाएगा दोस्तों तीस, कितना हो जाएगा थर्टी सेकेंड, थर्टी सेकेंड हो जाएगा। एकदम गौर से सुनते जाइए और एकदम ध्यान दे करके सीखिए। एक विद्यार्थी साइकिल द्वारा घर से स्कूल जाता है, कहाँ जाता है? स्कूल जाता है साइकिल से। वह अपनी नियत चाल से चार बट्टा पाँच की पाँच यानी कि नियत चाल के चार बट्टा पाँच, जो चाल है उसके चार बट्टा पाँच गुना नहीं चाल से चले तो अठारह मिनट देरी से पहुंचता है। ठीक है दोस्तों, तो कहता है नियत चाल से चलने के जाने के लिए कितना समय लगा। एक बात देखिए कि चार बट्टा पाँच चाल से चलता है तो वह अठारह मिनट देरी से चलता है जाता है नहीं, इसमें बच कितना गया, एक बट्टा पाँच इसमें बच गया। दोस्तों इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, जरा देखिए ट्रिक्स क्या आता है। तो जो आपको ऊप-, इसके लिए फॉर्मूला आता है, जो ऊपर दिया हुआ उसको चार है तो चार को ऊपर छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब नीचे जो है वह बड़ा में से छोटा घटा दीजिए, चाहे ऊपर है बड़ा या नीचे है कोई दिक्कत नहीं, बड़ा में छोटा घटा दीजिए। बड़ा है पाँच, पाँच में से चार को घटा दीजिए। और गुने यह अठारह है मि-, मि-, मिनट, तो अठारह बट्टा मिनट को क्या कीजिए, ये सेकेंड में बदल लीजिए, ठीक है। या मिनट में ही है तो मिनट में ही छोड़ दीजिए, मिनट में ही छोड़ दीजिए, बस आंसर भी मिनट में ही है, कोई दिक्कत नहीं। बस पाँच में से चार, ये पाँच में चार गया तो एक हो गया, यानी कुल मिलाकर बचा कितना आपको चार गुने अट्ठारह, तो अठारह चौक बहत्तर, कितना हो जाएगा बहत्तर मिनट हो जाएगा दोस्तों एकदम। तो ये सुपर ट्रिक्स क्या है, सुपर तरीका है, बस एकदम आसानी से। अगर नहीं समझ पा रहे एक बार और रिमाइंडर कर लीजिए, देख लीजिए, आसानी से समझिएगा। कहता है किसी टंकी का तीन बट्टा चार भाग पानी से भरा हुआ, कितना भरा हुआ है, तीन बट्टा चार भरा है दोस्तों, बात को समझिए, भरा है। और तीस लीटर पानी अगर निकाल दिया जाए तो टंकी खाली हो जाता है। अब तीस लीटर पानी, देखिए तीन बट्टा चार भरल है और तीस लीटर निकाल दिया जाए तो खाली हो गया, मतलब यही पानी निकाला, तीन बट्टा चार ही ना हुआ तीस लीटर। नहीं, प्रश्न को समझिए एकदम गौर से। क्या कहता है कि तीन बट्टा चार भाग टंकी भरा हुआ है और तीस लीटर पानी निकालने पर खाली हो जाता है, तो जो तीन बट्टा चार भरा हुआ है वही न तीस लीटर हो गया, वही न पानी है। तो इसी को जब तीन बट्टा चार बराबर तीस, तो एक के बराबर क्या हो जाएगा, ये उलट करके गुना हो जाएगा तीस गुने चार बट्टे हो जाएगा कितना तीन, तीन दह तीस, दस चौक चालीस, यानी पूरा क्या हो जाएगा वह धारिता उसका हो जाएगा चालीस लीटर का। कितना हो जाएगा चालीस लीटर का। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, एकदम जबरदस्त प्रश्न सब है। देखिए कहता है ए तथा बी एक, एक साथ कार्य को शुरू करता है। देखिए यहाँ ए तथा बी मतलब ए प्लस बी मिल करके एक बट्टा बारह, बट्टा में लिया जाता है ना दोस्तों, एक बट्टा बारह। चलिए बारह दिन में बी और सी की बात करें तो बी प्लस सी ले लीजिए, वो कितना एक बट्टा पंद्रह दिन में, ठीक है। और कहता है सी और ए उसे बीस दिन में करता है, तो सी प्लस ए ले लीजिए, वो एक बट्टा बीस दिन में करता है, ठीक है दोस्तों, कर सकता है। तो ए बी सी तीनों मिलकर वही कार्य कितने दिनों में करेगा, तीनों मिलकर के बात करता है तो तीनों को भिन्न के जोड़ निकाल लीजिए, बस कुछ नहीं कीजिए, क्या कीजिए तीनों को, और तीनों को देखिए तीनों में एक बार ए ए ए दो बार आता है, बी बी दो बार आता है, सी सी दो बार आता है, तो दो से आप क्या कीजिए उसको भाग दे दीजिएगा। क्या कीजिएगा, नीचे वाला नीचे से भाग दे दीजिएगा, ठीक है ना। यानी यही हो जाएगा। आपको लघुत्तम लीजिएगा एक बटा बारह पंद्रह बीस का लघुत्तम लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, बारह पंद्रह बीस के जब लघुत्तम लीजिएगा तो हो जाएगा हमको लगता है साठ हो जाएगा, नहीं बारह पच्चीस साठ तो पाँच हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, उसके बाद पंद्रह चौके साठ तो चार हो जाएगा, बीस तीस साठ तो तीन हो जाएगा, यानी चार तीन सात कितना हो जाएगा, चार तीन सात और कितना हो गया ये बीस तीस साठ तीन, तो चार तीन सात पाँच बारह बट्टे साठ यानी एक बट्टा पाँच हो गया। अब इसको दो से गुना कर दीजिए, यानी भाग देने का मतलब नीचे ना गुना आएगा, पाँच दूनी दस, और यही दस हो जाएगा, ए बी सी को उलट जाएगा, यानी दस दिन आंसर हो जाएगा, टेन डेज, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में किसी धन के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर आठ रुपया है। देखिए सी आई, जब सी आई और क्या दिया रहे एस आई का डिफरेंस दिया रहे दोस्त आठ, आठ दिया हुआ है आठ नहीं, और रेट दिया हुआ है चार प्रतिशत और समय दिया हुआ है आपको, समय टाइम मालूम है दो वर्ष, कितना मालूम है दो वर्ष, ठीक है। तो इसके लिए देखिए फॉर्मूला क्या होता है मूलधन ज्ञात करने के लिए, पी बराबर फॉर्मूला होता है अंतर गुने अंतर गुने दो बार सौ, सौ गुने सौ। एक बार काट कर देखिए क्या हो गया, अंतर ट्रिक्स जान लीजिए, अंतर गुने सौ गुने सौ बाई दर गुने दर। देखिए ये जो ट्रिक्स है, अगर इस, इस प्रश्न को आप कॉपी पर लंबा में हल करिएगा तो कम से कम आपको कम से कम चार से पाँच मिनट लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन अब यह इस ट्रिक्स के माध्यम से याद कर लीजिएगा, जब दो वर्ष वाला रहे, ठीक है, और अंतर दिया रहे चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का, तो अंतर गुने सौ गुने सौ बट्टे दर गुने दर कर दीजिए। अंतर आपका कितना है आठ रुपया, और सौ गुने सौ दो बार लिख दीजिए, सौ गुने सौ अब बटा दर गुने दर, दर हो गया आपका चार गुने चार। देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, चार से गुना कर दीजिए दो दूनी चार, दो फिर दो से कर दीजिए दो, दो से कर दीजिए पाँच, पचास, पचास गुने एक सौ यानी पाँच हज़ार हो जाएगा। क्या हो जाएगा पाँच हज़ार। एकदम याद कर लीजिए, आसान सा था। अगला देखिए कोई धन साधारण ब्याज में, देखिए दोस्तों जब तक पूरा वीडियो नहीं देखिएगा आप यह नहीं निर्णय ले पाइएगा कि किस तरह का जो प्रश्नों का संग्रह किया गया है। प्रत्येक दिन क्योंकि टेस्ट लेना है तो बेहतरीन प्रश्नों का हम संग्रह, प्रत्येक टाइप, एक भी टाइप आपको छूटेगा नहीं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आप टेस्ट ज्वाइन करिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, ठीक है। चलिए बारह नंबर प्रश्न क्या कहता है, कोई धन साधारण ब्याज से दो वर्षों में बाईस सौ चालीस रुपया बनती है, दो वर्षों में बाईस सौ चालीस और पाँच वर्षों में छब्बीस सौ। दो साधारण ब्याज में जो होता है वह मूलधन में ब्याज जुड़ता नहीं है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए अंतर यही दो वर्षों से पाँच वर्षों में तीन वर्ष का अंतर है, और बाईस सौ चालीस से छब्बीस सौ में जाने में कितना है, बाईस सौ चालीस हो गया उधर साठ, यानी तेईस सौ इधर तीन सौ, यानी तीन सौ साठ का अंतर है दोस्तों। तो यानी तीन महीने का, तीन वर्षों में तीन, यानी तीन वर्षों में तीन सौ साठ रुपया बढ़ा, तो एक वर्षों का ब्याज जो हो जाएगा दोस्त एक सौ बीस रुपया हो जाएगा, यानी एक सौ बीस रुपया पर ईयर ब्याज बढ़ रहा है। अब दो वर्ष है यहाँ पर, तो दो वर्ष में कितना दो सौ चालीस रुपया बढ़ा होगा, दो सौ चालीस रुपया इसी में से घटा दीजिए, यानी दो हज़ार रुपया हो जाएगा, बाईस सौ चालीस दो सौ चालीस जाएगा तो दो हज़ार रुपया आपका जो मूलधन होगा, दो वर्षों में दो सौ चालीस ब्याज हुआ है, पाँच वर्षों में छब्बीस सौ पर गया, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा, दो हज़ार। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, राम एक वस्तु को उस पर अंकित मूल्य के पच्चीस प्रतिशत छूट से खरीदता है। देखिए पच्चीस प्रतिशत अंकित मूल्य क्या है, उस पर पच्चीस परसेंट छूट से खरीदता है, उसे छः सौ साठ रुपया में बेचकर दस परसेंट लाभ कमाता है। अब बताइए छः सौ साठ रुपया में बेचा है, दस परसेंट लाभ कमाया, दस परसेंट लाभ का मतलब लाभ जब ही होता है तो दस परसेंट लाभ हुआ तो एक सौ दस परसेंट वैल्यू इसका हो गया, कितना हो गया, तो एक सौ दस प्रतिशत का मतलब हो गया आपका छः सौ साठ रुपया दोस्तों। तो एक परसेंट का अगर बात करेंगे तो छः सौ साठ बट्टे एक सौ दस, अब इसको काट लीजिए, जीरो जीरो ग्यारह छः छियासठ छः, इसलिए हंड्रेड परसेंट की अगर बात करते तो ये छः सौ रुपया हो जाता। कितना हो जाता, छः सौ रुपया हो जाता। चलिए अब एक चीज़ तो समझ में आ गया, छः सौ रुपया ये जो है यह खरीदा होगा इस, इस पर, लेकिन यह जो खरीदा है वह पच्चीस प्रतिशत छूट पर न खरीदा दोस्त, यानी यह जो खरीदा है वो पच्चीस परसेंट छूट पर, मतलब अंकित मूल्य के पच्चीस परसेंट छूट पर खरीदा है, तो यह अंकित मूल्य पर यह पचहत्तर परसेंट ने लिया, तो पचहत्तर परसेंट लिया है। तो चलिए अब इसको आगे फिर बढ़ा के दिखाते हैं। जब पचहत्तर परसेंट खरीदा है, यानी पचहत्तर परसेंट का वैल्यू जो हो गया वह कितना हो गया, वह उसी छः सौ के इक्वल हो गया। नहीं तो पचहत्तर परसेंट मतलब हो गया पचहत्तर को पचहत्तर बट्टा सौ कितना हो जाएगा, पचहत्तर बट्टा सौ यानी पच्चीस या तीन बटे चार हो जाएगा, यानी तीन बटे चार का वैल्यू हो गया आपको छः सौ, इसलिए एक का जो वैल्यू होगा यह उलट जाएगा, छः सौ गुने हो जाएगा चार बट्टा तीन, तीन दूनी छः सौ, दो सौ, दो चौके आठ सौ रुपया आपका जो अंकित मूल्य होगा दोस्तों। आठ सौ रुपया अंकित मूल्य हुआ, आठ सौ रुपया अंकित मूल्य होगा, तब उस पर पच्चीस परसेंट छूट दीजिए और उसके बाद जो है सो छः सौ आएगा, छः सौ पर दस परसेंट लाभ लीजिएगा तो छः सौ साठ रुपया क्लियर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है, कहता है राधा ने दस रुपये में पंद्रह खिलौने खरीद कर पंद्रह में दस खिलौने बेच दिया, बताइए कितने प्रतिशत का लाभ हुआ या हानि हुआ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से देखने वाली बात क्या है देखिए दोस्तों कि दस वस्तु अलग कर लीजिए, रुपया अलग कर लीजिए, या ऐसे देखिए दस रुपया था पंद्रह खिलौना था, फिर पंद्रह रुपया था और दस खिलौना था। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे ऐसे और ऐसे, ठीक है, और ऐसे ऐसे करेंगे ना तो कैसे होता है सो देखिए जरा, ये आपको जो बाद वाला होता है इसमें से घटाइए इसको, पंद्रह पंद्रह है दो सौ पच्चीस में से दो सौ पच्चीस माइनस कर दीजिए, ये दो सौ पच्चीस में से ये कोना कोनी कोना एक सौ, अब बट्टा में कर दीजिए, यही जो बाद में घटाइएगा इसको नीचे में रख दीजिए एक सौ, अब गुने में तो एक सौ हवे करेगा, प्रतिशत में लाना है तो दो जीरो दो जीरो खत्म, दो सौ पच्चीस में से एक सौ जाएगा, यानी एक सौ पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा दोस्तों। माइनस में अगर आता तो हानि होता, प्लस में आ गया तो लाभ हो गया। इसी तरह से आप आसानी से उसको हल कर सकते हैं। छः संख्याओं का अगला क्वेश्चन है, छः संख्याओं का औसत बीस है, तो छः संख्या का औसत बीस है तो छः गुने बीस यानी कुल जो उसका योग हो जाएगा बीस छक एक सौ बीस हो जाएगा। आगे देखिए एक संख्या हटा दिया तो एक सौ बीस में से एगो कोई संख्या हटा दिया और औसत पंद्रह हो गया। अब संख्या तो पाँचे न बचा, पाँच गुने पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर हो जाएगा। नहीं, एक सौ बीस में से कितना घटाइएगा तो पचहत्तर आएगा दोस्तों, तो पैंतालीस घटाइए, कितना घटाइएगा पैंतालीस, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत ही आसान था। अगला देखते हैं, आगे देखते हैं कि आपका क्या आता है। देखिए अगला जो है, सो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए अध्ययन, अध्ययन से ज्ञान की प्राप्ति होती है दोस्तों। अध्ययन से क्या होता है, ज्ञान की। जितना अध्ययन करेंगे उतने ज्ञानवान आप बनेंगे। अगला ये कार्य से, अब कार्य से क्या होता है, आप किसी भी क्षेत्र में अगर कार्य करते हैं तो उससे आपको क्या मिलता है, तो अनुभव मिलता है। अगर मान लीजिए कि आप बैंक में कार्य करते हैं तो बैंक का अनुभव आपको बहुत बेहतर हो जाएगा। अगर आप किसी दूसरे क्षेत्र में कृषि कार्य करते हैं मान लीजिए, तो कृषि कार्य का अनुभव हो जाएगा। कोई टीचिंग करता है तो उसका टीचिंग का, सबका अलग अलग अनुभव होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या हो जाएगा, कार्य करने से अनुभव होता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अट्ठारह है, तीस है, छत्तीस है, तो क्या होगा। अब आप देख रहे हैं अट्ठारह और तीस में क्या संबंध है, शायद बारह जोड़ा गया है और छत्तीस में बारह जोड़ा अड़तालीस, वैसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो जोड़ पर नहीं है तो गुना करके देखिए, भाग करके देखिए, कुछ भी तो आएगा तो जरूर ना। बढ़ा हुआ है, अट्ठारह दूनी छत्तीस कर दीजिए, छत्तीस में से छः घटा दीजिए तो तीस आता है। तो इसी तरह आप छत्तीस में छः, छत्तीस गुने दो कर दीजिए, छत्तीस दूनी बहत्तर हो जाएगा, यानी बहत्तर में से क्या हो जाएगा, बहत्तर में से आप क्या करिए छः घटा दीजिए, छियासठ हो जाएगा उत्तर। बस सिंपल था एकदम, रीजनिंग बहुत आसान आसान सा दिया गया है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। कार सड़क पोत कहाँ, देखिए कार जो होता है वो सड़क पर चलता है, आप जानते हैं कार कहाँ चलता है, तो सड़क पर चलता है। तो पोत कहाँ चलता है, तो वो महासागर में चलता है, ठीक है, महासागर में चलता है पोत। चलिए आगे देखते हैं क्या है अगला। देखिए नमो ओ सी पी एस करके दिया हुआ है, यानी देखिए अब पकड़िए इसको, एन और ओ में क्या संबंध है, ए से संबंध निकालिए, सी में क्या संबंध है, पता चल जाएगा। एन के बाद एम, एम, एन के, एन के बाद ओ लगातार है, एन के बाद एक बढ़ गया पहले, यानी एक बढ़ा। चलिए उसके बाद एक बाद बी छोड़ के सी, यानी दो बढ़ा। देखिए एम के बाद एन ओ दो छोड़ के एम, एम के बाद फिर एन ओ छोड़ करके पी, फिर दो को दो को छोड़ दिया, एम को ओ के बाद फिर क्या हो जाएगा पी क्यू आर, तीन को छोड़ करके एस हो गया। इस तरह से आप देख सकते हैं। इसको बढ़ाइए, जी को एक छोड़ करके जी के बाद सीधे सीधे एक बढ़ गया, एच हो गया। अब ओ के बाद पी छोड़ दीजिए तो क्यू हो जाएगा, यानी एक छोरा है, पहले लगातार था तब एक छोरा, तब दो छोरा, तब तीन छोरा, इस तरह से, ठीक है दोस्तों। पहले जीरो मतलब लगातार था, अब इस तरह से आप इसको पाएंगे, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, बीस नंबर क्या कहता है, यदि किसी कूट भाषा में पे ए एल ई पेल को ये थर्टी फोर लिखा जाए तो एरेस्ट को क्या लिखेंगे। देखिए पी, पी कितने नंबर पर आता है आपको पता है, हमने बताया था इजोटी वाला एक ट्रिक्स पिछले वीडियो में, आप देख सकते हैं, एकदम सिंपल सा, बहुत ज़्यादा रटने की कोई जरूरत नहीं, इजोटी याद रखिए, सारा चीज़ आपको आसानी से याद रहेगा। अब देखिए पी, ओ के बाद पी होता है तो यानी सोलह नंबर पर आ जाएगा, ए एक नंबर पर आता है तो सत्रह नंबर पर हो गया, एल होता है, अब एल कितना पर होता है, के एल यानी बारह पर आता है, और ई पाँच पर आता है दोस्तों। जोड़ लीजिए बारह पाँच सत्रह, और सत्रह कितना हो जाएगा चौंतीस, यानी कुल मिलाकर जोड़ दिया नहीं। तब आपको क्या करना है, एरेस्ट में जोड़ देना है। एरेस्ट में क्या जोड़िएगा, ए एक नंबर पर होता है, आर जो होता है अट्ठारह नंबर पे आता है, दो बार अट्ठारह हो जाएगा, ई पाँच नंबर पे आता है, एस उन्नीस नंबर पे आता है और टी फिर बीस नंबर पे आता है। अब जोड़ दीजिए दोस्तों, जोड़िए नहीं कितना आता है। देखिए एक ही एक ही बार देखिए बीस, उन्नीस, उनचालीस, पाँच, चौवालीस और छत्तीस कितना होगा पचास, चौवालीस यानी कि छत्तीस जगह पचास, तीस, अस्सी, एक इक्यासी हो जाएगा, बस बन गया। चलिए अगला देखते हैं, बहत्तर छात्रों के समूह में जय जय का स्थान नीचे से बयालीसवां है। टोटल तो बहत्तर है, अब नीचा से कोई बयालीस नंबर पर है तो बयालीस के बाद इधर क्या को बचा है सो बताइए पहले। बयालीस को छोड़ दीजिए अगर, तो बयालीस के इधर कितना बचा हुआ है तो बयालीस तीस बहत्तर तीस, तो जब ई ई कितना नंबर पर आएगा इधर से इकतीसवां नंबर पर ना आएगा, तीस तो इधर छूटल है और यह नंबर गिना जाएगा इधर से तो इकतीसवां नंबर पर आएगा, सीधी सी बात है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या कहता है, देखिए नब्बे छियानवे में छः घटा है, फिर उसके बाद क्या कितना घटा है, छः के बाद बारह घट गया है, बारह के बाद देखिए छः छः बारह, बारह छः अठारह घटा के देखिए कितना आता है, अठारह घटा के देखिए अठहत्तर में से अठारह जाएगा शायद साठ आ जाएगा, बस बात खत्म। चलिए अगला देखते हैं क्या कहता है। तो देखिए सात सात चौदह बयालीस एक सौ अड़सठ, कहीं ना कहीं कनेक्शन है, सात और सात में देखिए एक से गुना करने पर आता है तो सात को एक से गुना किया, फिर आगे दो से गुना किया है शायद, हाँ एकदम बिल्कुल। देखिए इसको एक से गुना किया है, इसको दो से गुना किया है, इसको तीन से गुना किया है, फिर इसको चार से गुना किया है, आप इसको पाँच से गुना कर दीजिए, सोलह पाँच अस्सी, आठ सौ, आठ पच्चीस चालीस, यानी चालीस हो जाएगा आठ सौ चालीस। बात खत्म दोस्तों। बड़ी मज़ेदार प्रश्न सब है दोस्तों। देखिए जरा, आकाश, गंगा, सूरज, चंद्रमा, पृथ्वी, तारे, आप बताइए सबसे पहले कौन सबसे छोटे है? जिस दृष्टिकोण से लीजिए, चाहे छोटे के दृष्टिकोण से लीजिए, चाहे जिस चीज़ के लीजिए, ठीक है, लेकिन आपको सही क्रम सजाना था। हमें हमको लगता है कि आप बढ़ते क्रम में सजाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, नहीं या घटते क्रम में आ जाए सारा तो भी बेटर रहेगा। तो पहले बढ़ते क्रम देखिए, फिर घटते क्रम देख लेंगे। तो बढ़ते क्रम में सबसे छोटा इसमें से कौन लगता है? आकाश, गंगा, सूरज, चांद, पृथ्वी, तारे में आई थिंक चांद सबसे छोटा होगा, यानी तीन नंबर वाला ऑप्शन। तो ऑप्शन तो यहीं से आ रहा है, क्लियर हो रहा है। अब देखिए चांद के बाद पृथ्वी हो जाता है, नहीं पृथ्वी हो जाएगा, पृथ्वी से भी बड़ा कौन सा है? तो पृथ्वी से भी बड़ा आपका क्या हो जाता है? सूरज हो जाता है। सूरज से भी बड़ा क्या? आकाश गंगा। और सबसे बड़ा क्या है? तो तारे हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए ये मस्त प्रश्न है, देखिए क्या कहता है। एक परीक्षा में पैंसठ प्रतिशत विद्यार्थी नागरिक शास्त्र में उत्तीर्ण हुआ। देखिए उत्तीर्ण हुआ है, ये बात गौर कीजिएगा, नागरिक शास्त्र में। फिर विद्यार्थी इतिहास में चालीस प्रतिशत, ओ सॉरी क्या कहता है, पैंसठ प्रतिशत विद्यार्थी नागरिक शास्त्र में और साठ प्रतिशत विद्यार्थी इतिहास में तथा चालीस प्रतिशत दोनों में उत्तीर्ण हुआ है। नहीं, अब एक बात बताइए, सब उत्तीर्ण की बात हो रही है, एक बात यही यही चीज़ देखिएगा, कल भी हम ऐसा प्रश्न एक आया था, ठीक है, लेकिन वो मैथमेटिक्स का था, आज रीजनिंग का है, देख लीजिए। तो आपको देखिए जब दो उत्तीर्ण में सारे हैं, सारे उत्तीर्ण में हैं, तो अलग अलग विषयों वाले को जोड़ करके और कॉम्बो वाला जो होता है दोनों वाला घटा दिया जाता है। साठ सात एक सौ बीस, पाँच पच्चीस, एक सौ पच्चीस में से जब चालीस घटाइएगा तो ये पचासी परसेंट ये पास वाले आ गए, उत्तीर्ण वाले आ गए। तो बताइए उत्तीर्ण जब हुआ पचासी तो फेल कितना हुआ होगा? पंद्रह प्रतिशत, बिल्कुल पंद्रह प्रतिशत होगा, हुआ होगा। अब आगे क्या कहता है देखिए, यदि नब्बे विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए, यही से पकड़ा गया, यानी अनुत्तीर्ण मतलब फेल हुआ, यही ना पंद्रह परसेंट है, यही पंद्रह परसेंट है जो फेल है वो नब्बे, पंद्रह परसेंट इज इक्वल टू नब्बे, तो एक परसेंट इज इक्वल टू नब्बे बट्टा पंद्रह, पंद्रह छक्के नब्बे, छः छः हो गया, इसलिए हंड्रेड परसेंट की बात जब होगी तो कितना हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा दोस्तों। कितना हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा। देखिए इसका जो आंसर गलत टिकट हो गया है, यहाँ आंसर क्या हो जाएगा इसका, छः सौ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए छः सौ हो जाएगा। आगे देखिए अगला जो प्रश्न कहता है, आगे आपका 25 तक रीजनिंग था, आगे से आ गया जीके एंड जीएस। देखिए 26 से जीके और जीएस आ गया, तो आप जीके और जीएस को आपने खुद बनाया ही होगा। चलिए चलिए आपने जो वीडियो देखा, आपको जो भी अगर पार्ट्स अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, चलिए कमेंट करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और आगे भी आपको प्रत्येक दिन इस तरह का वीडियो मिलता रहेगा, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, अधिक से अधिक दोस्तों को जोड़ने का प्रयास करें। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।